Hello guys, good evening. This is Sushant Kumar Bhardwaj and you're watching me on my YouTube channel Quant Made Easy. जैसा कि लास्ट क्लास में हमने आपको बताया था बेटा कि आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे Proportion पे, ठीक है। तो चलिए हम लोग Proportion पे डिस्कशन करते हैं बिना समय गंवाए हुए। बेटा Proportion सबसे पहले क्या होता है, डेफिनेशन हम लोग को समझना है कि Proportion होता क्या है, ठीक। तो सुनो, the equality of ratio is called as Proportion. The equality of ratio, ठीक है, equality of ratio is called as Proportion. Proportion, ठीक। Equality of ratio is called as Proportion, ये तो हमारा डेफिनेशन हो गया। जैसे इसको समझना है तो मतलब यहाँ जब भी बात कर रहा है बेटा तो दो ratio की बात कर रहा है। मान लिया जाए कि वो ratio मतलब इक्वालिटी वर्ड अगर लगा दिया तो इसका मतलब दोनों इक्वल। तो बेटा यही Proportion में अगर नोटेशन इसको करना होता है ना तो A is to B proportionate पढ़ते हैं या proportional to C is to D, ये होता है बेटा मेरा इसका रिप्रेजेंटेशन। ए बी सी डी को अगर प्रोपोर्शनल लिखना है, इसका मतलब, इसका मतलब क्या होता है बेटा, ये ध्यान रखिएगा, मतलब कि A by B is equal to C by D. अब अगर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करते हैं बेटा तो यहां पर एक चीज आता है A D is equal to B C, ये आया। इसका मतलब बेटा क्या होता है, एक चीज ध्यान रखना, सुन लो। सबसे पहले ये जो पार्ट है ना बेटा, ये पार्ट, ये दोनों ए और डी, ए कॉमा डी, इसको कहते हैं हम लोग एक्सट्रीम्स, ठीक है, और बी और सी जो है इसको कहते हैं मीन्स। अब एक चीज देखो तो ए डी और B C, A D is equal to B C, इसका मतलब क्या हुआ बेटा, product of extreme is equal to product of mean, product of extreme is equal to, is equal to product of mean होगा ना ये, मतलब A D is equal to B C है तो एक्सट्रीम और मीन। अब सुन लो, जैसे एज फॉर एग्जांपल हम लोग लेते हैं, कैसे, जैसे आ, फोर ratio ट्वेल्व लिया हमने, ठीक, सिक्स ratio एटीन लिया, तो बेटा वन ratio थ्री और ये भी तो बेटा वन ratio थ्री, तो ये दोनों क्या हुआ, छः कॉमन हो जाएगा, इसमें चार कॉमन हो जाएगा, ठीक है। मतलब ये दोनों क्या है मेरा सिक्स ratio एटीन और फोर ratio ट्वेल्व क्या है, ये मेरा प्रोपोर्शनल है, ठीक है भाई, प्रोपोर्शनल टू ईच अदर, ठीक। अब सुनिए, अब हम लोग बात किसकी करेंगे बेटा, ये जो A is to B proportional to C is to D है, तो बेटा ए को क्या कहते हैं, बी को क्या कहते हैं, सी को क्या कहते हैं और डी को क्या कहते हैं, इन चारों को क्या कहते हैं, ठीक, ये ध्यान रखना। मतलब ये चारों बेसिकली अगर ज्वाइंट बात किया जाए तो ये क्या होता है बेटा मेरा टर्म्स, इसको कहेंगे बेटा फर्स्ट टर्म, ये मेरा होता है बेटा सेकंड टर्म, ये होता है बेटा मेरा थर्ड टर्म और ये होता है मेरा फोर्थ टर्म। ये ध्यान रखना है आपको, ठीक, फर्स्ट टर्म फोर्थ टर्म। अब मैंने आपको बता दिया कि product of means is equal to product of extremes, ठीक। अब सुनो, एक आता है अगर कुछ ऐसा रहा A is to B proportionate to B is to C, मतलब अगर फर्स्ट का फर्स्ट ratio, फर्स्ट ratio मतलब ये आपका consequent of, consequent of first ratio, एक मिनट डिलीट कर लेने दो इसको थोड़ा सा। मतलब देखो एक चीज ध्यान रखना कि अगर consequent of first ratio, consequent of first ratio is equal to antecedent of second ratio, antecedent of second ratio, अगर ऐसा होता है तो बेटा इसको क्या कहते हैं हम लोग, याद रखिएगा कंटिन्यूड ratio. इसको क्या कहेंगे बेटा, कंटिन्यूड ratio या continued proportion, continued proportion, continued ratio नहीं कंटिन्यूड Proportion को, क्योंकि Proportion का यूज कर रहे हैं ना हम लोग, कंटिन्यूड Proportion, ठीक है। अब सुनिएगा, मतलब A by B is equal to B by C, this implies B square is equal to A C. बेटा ये आपने देखा B square is equal to A C हमारे पास और भी में भी आया था, जी एम जो हम लोग बात कर रहे थे, या जी पी अगर ए बी सी में है तो याद रखिएगा continued proportion is a geometric mean, ठीक, मतलब या ज्योमेट्रिक मीन जो होता है ए बी सी के बीच का ज्योमेट्रिक मीन होता है वही मेरा कंटिन्यूड Proportion होता है, ठीक। अब इसमें ध्यान रखना है एक और चीज, ये जो होता है ये तीन क्वांटिटी है, इसमें सिर्फ तीन क्वांटिटी है, ए बी और सी। तो बेटा ए को क्या कहेंगे, ए को क्या कहेंगे, ए को तो फर्स्ट, फर्स्ट Proportion है हमारा, ये तो फर्स्ट Proportion है इसको, लेकिन फर्स्ट टर्म या इसको बेटा मीन Proportion कहा जाता है, याद रखिएगा मीन Proportion, ठीक है भाई, मीन या मीन प्रोपोर्शनल। और इसको क्या कहा जाता है, थर्ड Proportion, ये आपको ध्यान रखना, ठीक है भाई। अब चलिए, अब मैंने सिंपल, अब कभी एक क्वेश्चन पे इतना ही है बेटा, बस थोड़ा सा एक चीज हम आपको बताएंगे, एक दो क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर लेंगे। और मॉड्यूल बार बार मैं बोल रहा हूँ, जब सेकंड चैप्टर पूरा हमारा कंप्लीट हो जाएगा तब फिर से मैं एक बार मॉड्यूल रिव्यू लूंगा। नंबर सिस्टम में मैंने क्यों लिया था, क्योंकि number system is the basic of mathematics, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन की बात करें हम लोग, क्वेश्चन की बात करें, जैसे आपसे कहा कि छः आठ एंड फिफ्टीन ये दिया हुआ है, ठीक। भाई इसका फोर्थ प्रोपोर्शनल क्या है? फोर्थ प्रोपोर्शनल, तो बेटा एक चीज याद रखना, एक चीज याद रखना, एक होता है rule of three, rule of three, ठीक है, rule of three, rule of three क्या कहा जाता है? रूल ऑफ थ्री क्या कहता है बेटा? मल्टीप्लीकेशन ऑफ मीन, मल्टीप्लीकेशन या मल्टीप्लीकेशन ना लिख के एक स्टैंडर्ड लिखो, product of mean divided by product of, product of means divided by first term, first term. तो बेटा यहाँ पर कितना हो जाएगा, मीन कौन सा है, eight into fifteen upon six, three two जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, टू फोर जा एट। नेक्स्ट कितना होगा बेटा, ट्वेंटी इज द, इसी को कहते हैं रूल ऑफ थ्री, ठीक, ठीक है। अब सुनो, देखो एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, कभी-कभी कुछ चीज़ें ना इसमें Proportion में बहुत चीज़, अभी मैं एक चीज़ बताऊंगा आपको टाइप्स ऑफ Proportion में, बस मेन मैं कंपोनेंडो, डिविडेंडो और, आ, कंपोनेंडो और एडेंडो बताऊंगा, ठीक है, और ईच टर्म बताऊंगा, ठीक है। जैसे मैंने आपसे कहा एक क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, क्वेश्चन क्या होता है, दे-, देखो तुम लोग को क्वेश्चन अगर पूछेगा ना तो ऐसा ही पूछेगा। वो क्वेश्चन देखो क्या है, मान लिया जाए कहा आपसे डिवाइड करना होता है, ठीक, मान लिया कहा कि divide rupees two thousand four hundred thirty, divide rupees two thousand four hundred thirty, ठीक, इसको among A B and C such that, such that their share be diminished by, be diminished by rupees 5, rupees 10 and rupees 15, ये 15 होना चाहिए। The remainder shall be in the ratio, option भी दिया हुआ रहेगा, the remainder shall be in the ratio कितना है, आ, पाँच दस पंद्रह, three ratio four ratio five ले लो, three ratio four ratio five, ठीक। तो आपको निकालना है, तीन पर्सन में डिवाइड करना। सुनो, इसमें ज़्यादा ना दिमाग हम लोग को नहीं चलाना, इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं चलाना। जैसे चुपचाप आंख बंद करके, Ratio कितना है बेटा हमारा, तीन Ratio चार Ratio पाँच, ठीक, तीन Ratio चार, कुछ मत करना, तीन अपॉन तीन प्लस चार प्लस पाँच, ठीक, याद रखिएगा, इंटू चौबीस सौ, डिमिनिश्ड कितना से हो रहा था, पाँच से पाँच, ये क्या होगा, ये होगा बेटा मेरा एज शेयर। ठीक, अगर बीस शेयर की बात करें तो हो जाएगा कितना, four upon three plus four plus five into फिर वही चौबीस सौ प्लस लेकिन कितना दस, तीस शेयर कितना आपको करना है, इस टाइप का क्वेश्चन है जनरली पूछा जाता है। Five upon three plus four plus five into twenty four hundred into plus sorry plus fifteen, ये होगा मेरा प्लस फिफ्टीन। देखो तो बेटा कितना हो जाएगा, three upon twelve into twenty four hundred plus five, दो सौ, छः सौ प्लस पाँच बराबर रुपीज़ सिक्स हंड्रेड फाइव। ठीक, इसमें कितना आएगा बेटा, थ्री बाई ट्वेल्व मतलब वन बाई फोर, चार, सॉरी वन बाई थ्री होगा, सॉरी ये कितना होगा, four by twelve into twenty four plus ten मतलब टू हंड्रेड बराबर रुपीज़ एट हंड्रेड टेन। ठीक, इसमें देखो कितना बेटा होगा, five upon twelve into twenty four hundred plus fifteen is equal to, यही तीनों का शेयर होगा, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये क्लियर हो गया। अब सुनो, टाइप्स ऑफ Proportion में आता है क्या, मैं बेसिकली सिर्फ तीन चीज़ें की, तीन चीज़ों की बात करूंगा टाइप्स ऑफ Proportion में, क्योंकि वो जानकारी भी होना बेटा बहुत ज़रूरी है। या फॉर्म्स ऑफ Proportion भी कहते हैं या टाइप्स ऑफ Proportion भी कहते हैं। बाकी जो हम लोग देखेंगे जो मॉड्यूल में होगा वो तो हम आपको डिस्कस कर ही देंगे। फर्स्ट होता है बेटा कंपोनेंडो, कंपो, ठीक है, कंपोनेंडो। अब सुनो कंपोनेंडो क्या कहता है हमारा, मान के चलना है कि A is to B is proportional to C is to D। इसका मतलब बेटा क्या, A upon B is equal to C upon D। अगर दोनों साइड में बेटा वन ऐड कर दें, कोई फर्क भी पड़ेगा आपको? नहीं पड़ेगा। मतलब ये A plus B upon B हो जाएगा और ये C plus D upon D हो जाएगा। इसको वन लेके चलो, ठीक। अब सेकंड में क्या आता है बेटा, सेकंड में आता है आपका डिविडेंडो।
डिविडेंडो। और देखो मैं बार बार आपको बोल रहा हूं, ये बस आपको ये क्या है, रिव्यू है, मतलब रिव्यू नहीं, मतलब बस एक आपको इंफॉर्मेशन है इसके बारे में। मेन इंफॉर्मेशन अक्टूबर से स्टार्ट होगा, जो कि मैं करूंगा लाइव सेशन में, ठीक है। लाइव सेशन में जब जिस टॉपिक का मतलब मुझे क्वेश्चन प्रैक्टिस कराना होगा, वो एक से डेढ़ घंटे की क्लासेस चलेंगी। तो जिस टॉपिक का प्रैक्टिस का पहले तो वो मैं टॉपिक डिस्कस करूंगा, एक से पहले मैं वहाँ पे प्रैक्टिस सेशन में मैं पहले सेकंड चैप्टर करूंगा, बाद में चैप्टर वन पे हम लोग डिस्कशन, ठीक है। तो चैप्टर वन क्योंकि आपको ही पता है बहुत लॉन्ग है, ठीक। तो चैप्टर टू में जो जो छोटे छोटे टॉपिक्स हैं ना, वो पहले हम लोग फाइंड अप कर लेंगे। पहले थियोरेटिकल कंसेप्ट भी हम आपको रिवाइज करा देंगे पूरा, ठीक है। और क्वेश्चन से बहुत सारे ट्रिक्स हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक। अब सुन लो, यहाँ भी तो बेटा वही है ना, यहाँ भी तो वही है हमारा। अब सुनो, A by B is equal to C by D. अगर दोनों साइड में बेटा अगर अपन माइनस वन कर दें, कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं, ठीक। इसका मतलब क्या हो जाएगा बेटा, A minus B upon B is equal to C minus D upon D. इसको मान लेते हैं सेकंड, ठीक। अब सुनो, एक वर्ड आता है थर्ड वन, और वो होता है जिसको शॉर्ट में कहा जाता है सी एन डी, और उसको कहा जाता है कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो, ठीक है, कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो। और इसको शॉर्ट में क्या कहते हैं बेटा, सी एन डी। ये क्या कहता है बेटा आपका, one divided by two, one by two implies, तो इसका मतलब बेटा A plus B upon B upon A minus B upon B is equal to C plus D upon D upon C minus D upon D. तो बेटा फ्रैक्शन में तो ये डी डी कटेगा, बी बी कटेगा, मतलब this implies A plus B upon A minus B is equal to C plus D upon C minus D. यही होता है बेटा मेरा कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो, ठीक। ठीक है, ये मेरा डिविडेंडो, हालांकि ये भी वही होता है <clears throat> डिवाइड का, इसको भी कंपोनेंडो ही, कुछ कुछ बुक्स तो इसको कंपोनेंडो ही कहा है, लेकिन सी एस सी एस में जनरली मैं देखा हूँ कि इसको डिविडेंडो कहा। ठीक है, करेंगे, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये बेसिकली बेटा ये है। अब सुनो, अब अगर ऐसा रहा आपके पास, कभी-कभी क्या कहेगा कि आपको जो है ना तो ऐड करना है, एडेंडो एक होता है फोर्थ वन में आपका, अब मान के चलो उसको कहते हैं एडेंडो और सबट्राहेंडो, ठीक है। एडेंडो, एडेंडो कुछ नहीं होता है बेटा, जैसे जितने भी सम ऑफ एंटीसीडेंट अपॉन, देखो इसमें क्या करेंगे, sum of antecedent upon sum of consequent कहते हैं, sum of antecedent upon sum of consequents, ये होता है मेरा एडेंडो, ठीक है। अब सुनिए, अब जैसे देखिए, अब आपको कुछ कुछ मैं क्वेश्चंस करा दे रहा हूँ, कुछ कुछ क्वेश्चंस, ज़्यादा मैं क्वेश्चन नहीं कराऊंगा आपको भाई, ज़्यादा क्वेश्चन मैं Proportion पे नहीं कराऊंगा अभी फिलहाल तो बिल्कुल भी नहीं कराऊंगा, क्योंकि अभी कराने से हमारा कोई फ़ायदा है नहीं। अभी हम लोग को जानकारी चाहिए बस कि हाँ भाई नॉलेज हमारा कितना आ रहा है, हम वो देख लें, बस काम खत्म हमारा, ठीक है। एक दो क्वेश्चन हम आपको करा देते हैं, सुनिए। जैसे कहा क्वेश्चन क्या कि छोटा सा क्वेश्चन फिर से डिवाइड का ही। अब Ratio जो हमारा है ना फ्रैक्शन में कर देते हैं हम। मैंने कहा एक क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, ज़्यादा क्वेश्चन मैं नहीं कराऊंगा, टेंशन मत। कहा कि तीन सौ इक्यानवे को rupees three three hundred three Proportion में डिवाइड करना है, ठीक है, थ्री Proportion में डिवाइड करना है, divide in three Proportion, divide in three proportional, ठीक, to the fractions, to the fractions, तीन फ्रैक्शंस दिया हुआ रहेंगे, one by two, two by three comma three by four. देख रहे हो वो कंटिन्यूड है ना, one by two, two by three, three by four, ठीक। अब सुनो इसको कैसे बनाएंगे भाई, इसको कैसे बनाएंगे। देखो एक चीज़ हमेशा ध्यान रख, पहले तो दो तीन चार का एलसीएम निकालो, बारह आएगा, हालांकि कर लो, टू थ्री थ्री टू जा सिक्स टू जा ट्वेल्व, एलसीएम बराबर कितना आया मेरे पास, ट्वेल्व आया, एलसीएम ट्वेल्व आया। सबको बराबर करो, ठीक, सबको बराबर करो, कितना हो जाएगा, ट्वेल्व एलसीएम आएगा, मतलब सबको हमको बराबर करना है, तो वन बाई टू कितना हो जाएगा भाई, वन बाई टू को कितना लिख सकते हैं, वन बाई टू को तो सिक्स अपॉन सिक्स बराबर सिक्स बाई ट्वेल्व, ठीक। टू बाई थ्री को कितना लिखना होगा, बारह करना है ना, four by four, eight by twelve, ठीक। फिर थ्री बाई फोर को कितना लिखेंगे बेटा, three by three, nine by twelve. तो Ratio इसका सब में ट्वेल्व है, तो six ratio eight ratio nine हो जाएगा, ठीक, याद रखिएगा। और नॉट सत्रह, six plus eight plus nine, अभी जस्ट क्वेश्चन बताए थे, तेईस हो जाएगा। तो बेटा एक बात बताओ, फर्स्ट पार्ट कितना होगा, first part is equal to six by twenty three into three ninety one बराबर तेईस से आपका कटेगा, कितना होगा, तेईस से आ, कितना, तेईस एक और कितना चला जाएगा देख लीजिए तो, तेईस छः उनतीस सोलह, सत्रह, ये कितना हो जाएगा? एक सौ दो रुपीज़ एक सौ दो। सेकंड पार्ट कितना हो जाएगा भाई? Eight by twenty three into three ninety one, मतलब ये फिर से सत्रह, सत्रह इंटू आठ कितना होता है भाई? रुपीज़ एक सौ छत्तीस। ठीक, थर्ड पार्ट कितना हो जाएगा भाई? Nine upon twenty three into three ninety one, twenty three into seventeen, seventeen nine जा कितना होगा बेटा? वन फिफ्टी थ्री। यही ना तीनों पार्ट आंसर आएगा, अभी जस्ट तो हम लोग किए थे। ठीक है, क्लियर हो गया। देखो हालांकि एक चीज़ आता है, देखो एक चीज़ और आता है क्रिस क्रॉस मेथड, ठीक है, या मेथड ऑफ एलिगेशन भी कहते हैं। बट मैंने देखा आपका मॉड्यूल देखा तो उसमें देखा कि मेथड ऑफ एलिगेशन पे क्वेश्चन वैसा नहीं दिया हुआ, लेकिन हम लोग एक दो क्वेश्चन उस पर करेंगे। लेकिन हाँ, वो कब करेंगे बेटा? जब हम लोग अपना रिवीजन करने स्टार्ट करेंगे तब करेंगे। ठीक है, ठीक है, तो इतना ही Proportion हम लोग को पढ़ना है बेटा, इससे ज़्यादा हम लोग को Proportion भी नहीं पढ़ना है, तो हम इस पे ज़्यादा आपको वेस्टेज ऑफ टाइम नहीं करेंगे। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Till then take care, bye bye, good night.